लक्ष्य कंठे गीता पाठ, यानी कि लाख कंठों में गीता पाठ किया जाएगा और ये शायद पहली बार पश्चिम बंगाल में ऐसा कुछ देखा जाएगा जो कि कोलकाता के मैदान में 24 तारीख को, 24 दिसंबर को ऐसा एक चीज़ होने वाला है। और इस पे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी पार्टिसिपेट करेंगे, वो भी गीता का अध्याय पढ़ेंगे। हमारे साथ है निर्गुणानंद महाराज जी जो इस पूरे इस पूरे ऑर्गेनाइज इस पूरे इवेंट को देख रहे हैं, एकदम इसके शुरुआत के दिन से उन्हीं से बात करेंगे। महाराज, सबसे पहले ये कभी हमने सुना, गीता पाठ तो हमने सुना है, गीता पाठ होता भी है, देखा भी है, लेकिन एक लाख लोगों का जमावेश करके इतना बड़ा एक इवेंट, ये ये कैसे इसका फॉर्मेशन हुआ, कब आप लोगों ने सोचा कि ऐसा ये करना चाहिए और क्यों करना चाहिए?
पिछले साल इस्कॉन मायापुर मंदिर में हम लोग एक पाँच हज़ार कंठ में गीता पाठ का एक रूपरेखा तैयार किए थे। तो उसमें हम लोग देखे प्राय साढ़े छः हज़ार लोग उसमें पार्टिसिपेट किए और उसमें एक गीता के ऊपर आदमी माने गीता जी के ऊपर जो भावना देखे मनुष्य के माने भक्तजनों में, तो इसलिए हमने सोचा कि इसको बड़ा कैसे किया जाए। तो ऐसे ही करते करते एक लाख लोग एक साथ गीता पाठ का कोई भावना लेके आना उसमें ही तैयार हुआ, मतलब पिछले साल ही इसको तैयार हो गया। और उसी को गांव-गांव में गीता पाठ करते करते माने शहर गांव में कहीं 500, कहीं 2000, कहीं 1000, तो ये सब गीता पाठ सारा साल तक चलता रहा एकदम। ये कोई अनुष्ठान कुछ भी कर रहा है तो 5 अध्याय का गीता पाठ करिए। तो ये सब करते करते अभी बंगाल में पहाड़ से लेके सागर तक जितना जिला है सबसे इकट्ठा हो रहे हैं, तो लाखों के संख्या हो जाएगा ऐसा आशा है।
क्या आपको लगता है कि बंगाल से ही लोग आएंगे या फिर दूसरे राज्यों से भी लोग आ रहे हैं, ऐसा कुछ खबर है आपके पास?
बंगाल से ही ज़्यादा से ज़्यादा आएंगे, दूसरे राज्य से आने का खबर तो है, लेकिन वैसा कंक्रीट नहीं है कौन राज्य से कितना आ रहा है, लेकिन स्पेशली बंगाल में ही हम लोग तैयारी किए हैं लाखों लोग को जुटाने के लिए।
अच्छा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी आ रहे हैं, आप मिले भी उनसे, जब आप मिले उनसे, उनको ये कहा ऐसा आप लोग कर रहे हैं, उनका क्या रिएक्शन था, क्या कहा उन्होंने?
उन्होंने इस प्रोग्राम में स्वयं बोले कि हम तो इस प्रोग्राम में जाएंगे और ये पूरा कार्यक्रम वो सुने। यहाँ पे एक लाख लोग एक साथ गीता पाठ करेंगे, 5 अध्याय का पाठ है। तो उन्होंने बोला कि इतना तो समय हमको ऑफिस शायद नहीं देगा, तो कम से कम 1-2 अध्याय तो हम पाठ करेंगे आप लोग के साथ।
मतलब वो खुद भी पाठ करेंगे?
हाँ, ऐसा ही उन्होंने बताए थे। तो हमने, हम लोग ने फिर वहाँ से जो प्रतिनिधि दल महाराज लोग गए थे तो सब मिल करके उसी दिशा में चले। प्रोग्राम 24 तारीख का फिक्स्ड है और प्रधानमंत्री आने के आने माने आने से पहले जितना इंक्वायरी सब पीएमओ से होता है वो भी सब चल रहा है, लेकिन कॉन्फर्मेशन अभी तक नहीं है कि वो आएंगे कि ऐसा कोई कॉन्फर्मेशन अभी तक नहीं आया, इस स्टिल नाउ, लेकिन वो इंक्वायरी चल रहा है अभी तक।
लेकिन जब आप मिले थे वो पॉजिटिव थे कि वो आना चाहते हैं,
एकदम पूरा एकदम जब मिले थे तब एकदम खुद उन्होंने बोले थे कि हम तो ज़रूर जाएंगे।
और, और किन किन लोगों को बुलाया गया है अगर आप बताएं?
हम लोग इस जगतगुरु शंकराचार्य सदानंद सरस्वती जी महाराज द्वारका पीठाधीश्वर, उनको पहले हम लोग इस विषय को बोले थे और भारत का महामहिम राष्ट्रपति जी उनके पास भी हम गए थे, उनको भी हम लोग निमंत्रण दे के आए हैं इस अनुष्ठान में आने के लिए।
उनके ऑफिस से कुछ वार्ता के वो लोग आए,
नहीं, अभी तक वहाँ से भी कुछ नहीं आया, लेकिन जगतगुरु शंकराचार्य आ रहे हैं, उसका वार्ता आज ही आ गया, वो आ
वो वो आ रहे हैं। और स्टेट से क्या चीफ मिनिस्टर को बुलाया गया है ऐसा कुछ?
गया। स्टेट से चीफ मिनिस्टर को हम लोग चिट्ठी भेजे हैं, लेकिन उनको हम लोग समय मांगे हैं कि वो हम लोग से मिले, तो अभी तक तो ऐसा कुछ आया नहीं, लेकिन हम लोग निमंत्रण भेज दिए हैं।
महाराज, एक सवाल जो उठ रहा है बहुत सारे लोगों के ब-, मतलब ये, ये सवाल वो लोग कर भी रहे हैं कि क्या ये, अ, कोई पॉलिटिकल इवेंट है या फिर ये ब-, ये एक सोशल, सोशियो रिलीजियस वाला इवेंट है?
गीता कोई तो पॉलिटिकल इवेंट हो नहीं सकता। अगर दुर्गा पूजा कोई बोले पॉलिटिकल इवेंट है तो जैसा है। अच्छा, पॉलिटिकली दुर्गा पूजा में भी कोई कोई पार्टी कोई कोई पूजा मंडप का सहायता तो करता ही है, तो क्या दुर्गा पूजा हमेशा के लिए पॉलिटिकल हो गया ना दुर्गा जी पॉलिटिकल हो गए? तो गीता पाठ हम लोग कर रहे हैं, गीता के ऊपर हम लोग चर्चा कर रहे हैं, गीता के भावना जो है, गीता जी में जो बोला गया भगवान जी, साधु संत का यही वार्ता है कि उसको हम कैसे मास पब्लिक में उसको यूटिलाइज करें। और ये अभी आंदोलन जैसा एक हो गया, क्योंकि अभी देखिए भारत के बाहर में भी, अमेरिका में भी, लंदन में भी, चारों ओर आज गीता का प्रचार बहुत जोर जोर से चल रहा है। और कलकत्ता में भी तो इस गीता पाठ के इस विषय में करीबन तीन गुना खरीदारी, गीता जी का पुस्तक खरीदने के खरीदारी बढ़ गया है। तो मतलब आदमी में ये आ रहा है कि हमको इसको जानना चाहिए, उत्सुकता है। तो ये कोई पॉलिटिकल नहीं हो सकता। आदमी एक किताब, गीता जी का किताब खरीद के घर में लेके जा रहे, पढ़ रहा है, उसको अभ्यास कर रहा है, हमको जाना है ब्रिगेड में, ये कोई पॉलिटिकल नहीं है। पॉलिटिकल चीज़ ही दूसरा है। आ, लेकिन जादृशी भावना जस्य सिद्धिर्भवति तादृशी, जो जिस विषय को लेके जैसा भावना करेगा सिद्धि वैसा ही आएगा। तो हम लोग का भावना है कि सनातन समाज में इस गीता जी का जो मंत्र है सब इकट्ठा हो जाए, क्योंकि हर एक संप्रदाय के अलग अलग पाठ है, कोई शैव है, कोई शाक्त है, कोई वैष्णव है, अपना अपना दर्शन अलग अलग है, लेकिन एक ही भारत में एक गीता जी है जो सबको मिला सकता है।
हर संप्रदाय को मिला सकता है। सनातन समाज का गठन में मूल ही है गीता जी, इसलिए हम लोग इसको चयन किए और सारे संप्रदाय संत मंडली जो बंगाल में है सब जुड़ करके एक होकर के इसका एक सभा कर रहे हैं।
एक आखिरी सवाल आपसे, आ, क्या ये हर साल करने की इच्छा होगी आप लोगों की?
जी ज़रूर, अगर पाँच हज़ार से हम लोग एक लाख का संकल्प ले सकते हैं तो अगले साल अगले साल लगभग इसे दोगुना तो कम से कम संकल्प ले ही सकते हैं।
24 तारीख को शायद पहली बार, जैसे हमने कहा कि कोलकाता के ब्रिगेड पैरेड ग्राउंड में, जो एक बहुत ही मेगा पैरेड ग्राउंड है, वहाँ पर एक लाख लोग मिलकर गीता का पाठ करेंगे और उसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी आएंगे और वो गीता के कुछ अध्याय वो खुद भी पढ़ेंगे। कैमरा पर्सन तापस बैरी के साथ सूर्याग्नि रॉय, आज तक, कोलकाता।